चाचा ताउन ने 14,000 रुपे में बीची 10 साल की मासुम भती जी भाई ने थानी जाकर रुकवाया विवा बदरवास थाना अंतरगत ग्राउन गिदोर कंचिनपुरा सहरिया महला में एक 10 साल की नाबालिक बच्ची को उसके चाचा ताउन ने 14,000 रुपे में उसकी उमर से दुगने उमर के लड़के को बेच दिया शुकवरार की रात उसकी शादी की जारी थी मामला थाने तक पहुँच गया और थाने में यह सिद्ध हो गया कि यह पूरा मामला मानव तसकरी का है इसके बावजूद जिम्मेदार अधिकारियों ने प्रकरण में F.I.R. दर्च कराने की बज़ाए पंच नामा बनाकर प्रकरण में राजी नामा करवा कर पूरा मामला रफ़द रफ़वा कर दिया पंच नामा खुद गवाई दे रहा है कि मामले में 14,000 में लड़की बेची है प्राप्त जानकारी के अनुसा दिगोद कंचन पुरा निवासी एक दस साल की बच्ची के पिता मज़दूरी पर बाहर गई हुए थे लड़की की मा नहीं है और 15 साल का भाई भी होटल पर मज़ूरी करता है बच्ची अपने चाचताओं के पास रहती थी इसी क्रम में चाचताओं ने 14,000 रुपे लेकर बच्ची को गाम हस्तिनापोर निवासी कला पुत्र कोमल आदिवासी को बेज दिया 26 मई की राद बच्ची की शादी कला से कराई जा रही थी इसी दोरान अचानक बच्ची का 15 साल का भाई गाउं पहुँच गया उसने गाउं में बहन की शादी होते देखी तो उसने विरूद किया जिस पर चाचताओं ने उसे कमरे में बंद कर दिया वे किसी तरह गेट तोड कर निकला और अपनी बहन को ले कर शादी समार उस्तल से ले कर भाग गया जानकारी लगने पर चाचताओं ने फिर से दोनों भाई बहन को गाउं से पकड़ लिया तक लड़की के भाई ने डायल सो पर फोर लगा कर मामली की जानकारी दी और मामला थाने पर पहुँच किया